jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। JSSC की नई नियुक्ति नियमावली के खिलाफ सुनवाई। Jharkhand हाई कोर्ट में JSSC की नई नियुक्ति नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान वादी की ओर से कहा गया कि Jharkhand सरकार की ओर से सभी विभागों में नियमावली को बदला जा रहा है और नई नियमावली की सभी शर्तें दी गई है। इस पर Jharkhand सरकार आगे की कार्रवाई भी कर रही है, जबकि इस याचिका के माध्यम से इस नियमावली की शर्तों को असंवैधानिक बताया गया है। सरकार की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरीय अधिवक्ता पीएस पटवालिया ने कोर्ट को बताया कि अन्य राज्यों में समान शर्तों को लागू किया गया है, इसलिए सरकार ने नई नियमावली में इस तरह का प्राविधान किया है। उनकी ओर से Jharkhand हाईकोर्ट के पूर्ण पीठ के एक आदेश का हवाला भी दिया गया, जिसके तहत सरकार इस तरह का प्राविधान करने के लिए सक्षम है। वादी की ओर से इस पर आपत्ति जताई गई और कहा गया कि सरकार की ओर से इस मामले में दाखिल जवाब देर से दाखिल किया गया, इसलिए उन्हें अपना जवाब दाखिल करने के लिए समय दिया जाए, जिसके बाद कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई 16 फरवरी को निर्धारित की गई है। Jharkhand में एक बार फिर मौसम का मिजाज बिगड़ेगा। मौसम विभाग की माने तो मंगलवार के बाद से मौसम में बदलाव दिखेगा। दो दिनों तक बारिश के आसार हैं, इसके बाद मौसम साफ हो जाएगा। 9 फरवरी और 10 फरवरी को Jharkhand के कई जिलों में बारिश हो सकती है। यहां हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना है। वहीं 11 फरवरी से मौसम फिर शुष्क हो जाएगा। बताया जा रहा है कि 9 फरवरी से Jharkhand की ओर से बदलाव आएगा। देर शाम से मौसम में बदलाव हो सकता है। रात में कहीं-कहीं बारिश भी हो सकती है। मैट्रिक इंटर परीक्षा मार्च तक। Jharkhand में मैट्रिक व इंटरमीडिएट की परीक्षा को लेकर तस्वीर लगभग साफ हो गई है। Jharkhand में मैट्रिक और इंटरमीडिएट की वार्षिक परीक्षा को लेकर स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने Jharkhand एकेडमिक काउंसिल जैक को पत्र लिखा है और इस दिशा में आवश्यक कदम उठाने को कहा है। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव राजेश कुमार शर्मा की ओर से ये पत्र जारी किया गया है, जिसमें कहा गया है कि मार्च के अंतिम सप्ताह में परीक्षा अनिवार्य रूप से शुरू हो जाए। Jharkhand में बनेगा पीएम मित्र योजना से mega integrated textile park. Jharkhand में भी पीएम मित्र योजना के तहत मेगा इंटीग्रेटेड टेक्सटाइल पार्क की स्थापना होगी। केंद्र सरकार ने राज्य सरकार से पार्क की स्थापना के लिए एक हजार एकड़ भूमि चिन्हित करते हुए प्रस्ताव मांगा है। केंद्रीय कपड़ा मंत्रालय ने इस बाबत उद्योग विभाग को पत्र लिखा है और विभाग से इस दिशा में शीघ्र प्रस्ताव भेजने का आग्रह भी किया गया है। उद्योग विभाग द्वारा इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है। जियाडा को भूमि उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। गौरतलब है कि पीएम मित्र का उद्देश्य एक आत्मनिर्भर भारत के निर्माण और भारत को वैश्विक वस्त्र मानचित्र पर मजबूती से स्थापित करने के दृष्टिकोण को साकार करना है।
Jharkhand में रहने वाले साढ़े तीन लाख लोगों ने स्वास्थ्य कारणों से नहीं लिया टीका। Jharkhand में तेरह महीने से चले आ रहे कोरोना टीकाकरण अभियान से तीन लाख तिरसठ हजार चार सौ छिहत्तर लोग वंचित रह गए हैं। स्वास्थ्य कारणों से इन्हें टीका का एक भी डोज नहीं लग पाया है। स्वास्थ्य विभाग ने टीकाकरण से वंचित लोगों की सूची तैयार की है। बताया गया है कि जब स्वास्थ्यकर्मी इन लोगों के घर पहुंचे तो परिजनों ने उनके उल्टी, दस्त, बुखार, सर्दी, खांसी से पीड़ित होने की बात बताई। इस वजह से उन्हें टीका नहीं लगा पाया है। इन लोगों को ड्यू कोर्स की श्रेणी में रखा गया है। राज्य में ऐसे उन्नीस जिला के लोग शामिल हैं। धनबाद में इस बार नहीं बढ़ेगी पब्लिक स्कूलों की फीस। धनबाद जिला के अधिकतर पब्लिक स्कूल एकेडमिक सत्र 2022-23 के दौरान स्कूल फीस नहीं बढ़ाएंगे। नए सेक्शन में पिछले साल की ही फीस लागू रहेगी। इस वर्ष फीस में बढ़ोतरी संभव नहीं है क्योंकि Jharkhand शिक्षा न्यायाधिकरण अधिनियम 2019 के तहत कोई भी स्कूल दो वर्ष में एक बार ही ट्यूशन फीस में बढ़ोतरी कर सकता है। इससे अधिक फीस बढ़ाने पर उन्हें उपायुक्त की अध्यक्षता वाली फीस कमेटी से मंजूरी लेनी होगी। हालांकि शहर में कुछ ऐसे स्कूल भी हैं जिन्होंने पिछले तीन वर्षों से ट्यूशन फीस में बढ़ोतरी नहीं की है। ये स्कूल एकेडमिक सत्र 2022-23 के दौरान भी फीस नहीं बढ़ाने का निर्णय लिए हैं। पलामू टाइगर रिजर्व के बेतला में फिर दिखा तेंदुआ। Jharkhand के पलामू टाइगर रिजर्व के बेतला नेशनल पार्क में दो और तीन फरवरी को अलग अलग जगहों पर तेंदुआ दिखा है। उसकी तस्वीर को कैमरा ट्रैप के माध्यम से कैद किया गया। पिछले कई दिनों से बेतला नेशनल पार्क में लगातार तेंदुआ दिख रहा है। इस कारण बेतला नेशनल पार्क प्रबंधन के द्वारा सुरक्षा व्यवस्था और बढ़ा दी गई है। Jharkhand में अभी नहीं होंगे पंचायत चुनाव। Jharkhand में पंचायत चुनाव फिलहाल टलता दिख रहा है। मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव को लेकर अन्य पिछड़ा वर्ग को आरक्षण से संबंधित निर्णय पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। इसका फैसला आने तक मामला लटका रहेगा। इस मामले में कोर्ट के आदेशों का अध्ययन करने के बाद ही राज्य निर्वाचन आयोग आगे कदम बढ़ाएगा। ज्ञात हो कि मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव टालने का कारण यह है कि वहां नए सिरों से पंचायतों का परिसीमन किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में मनमोहन नागर बनाम मध्य प्रदेश सरकार के मामले में आरक्षण से संबंधित मसले पर कोर्ट ने आरक्षण का आधार पूछा तो मध्य प्रदेश सरकार को फिर से पंचायतों का परिसीमन करना पड़ रहा है। Jharkhand के राज्यपाल और सीएम में टकराव। Jharkhand में जनजातीय परामर्शदात्री परिषद के गठन संबंधित नियमावली को लेकर राज्यपाल रमेश बैस के रुख से राजभवन और राज्य सरकार के बीच टकराव बढ़ सकता है। राज्यपाल रमेश बैस ने कानूनी सलाह लेने के बाद संबंधित फाइल राज्य सरकार को वापस लौटा दी है। साथ ही वर्तमान नियमावली को असंवैधानिक बताते हुए उनमें बदलाव के निर्देश दिए। उन्होंने कहा कि टीएससी के गठन में कम से कम दो सदस्यों का मनोनयन उनके स्तर से अनिवार्य रूप से होना चाहिए।
हजारीबाग, कोडरमा, चतरा, रामगढ़ में दूसरे दिन भी इंटरनेट ठप। हजारीबाग जिले के बरही और कोडरमा जिले के मरकचों में सरस्वती प्रतिमा विसर्जन के दौरान हुए हिंसक झड़प और एक व्यक्ति की मौत के बाद Jharkhand के चार जिलों में इंटरनेट पर लगाई गई पाबंदी दूसरे दिन मंगलवार को भी जारी है। इंटरनेट पर पाबंदी के कारण इन चार जिलों में जनजीवन पूरी तरह से अस्त व्यस्त हो गया है। इंटरनेट आधारित जितने भी कामकाज हैं ठप हो गए हैं। वहीं सरकारी दफ्तरों में भी कामकाज प्रभावित हो रहा है। वित्तीय सेक्टर पर इसका बेहद खराब असर दिख रहा है। घरों से ऑनलाइन काम करने वाले लोग इंटरनेट सेवा ठप होने के कारण अपना काम नहीं कर पा रहे। मोराबादी में दुकानदारों ने किया भूमि पूजन। Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में मंगलवार को जमीन समतल होने के बाद फुटपाथ दुकानदारों ने भूमि पूजन किया। दुकानदार संघ के सदस्यों ने विस्तार रूप से पूजा की। कुछ दुकानदारों ने अपने अपने स्थानों पर जाकर भूमि पूजन किया। भूमि पूजन करने के बाद दुकानदार अपनी दुकानों को शिफ्ट करने में जुट गए। दुकानदारों का कहना है कि मंगलवार की शाम तक सभी दुकानदार अपनी अपनी जगह पर दुकान लेकर चले जाएंगे। बुधवार की सुबह से सभी दुकानदार अपनी दुकान खोलेंगे। Ranchi रेल मंडल को ई दृष्टि के लिए देश में चौथा स्थान। Jharkhand की राजधानी Ranchi के Ranchi रेल मंडल को ई दृष्टि में पूरे देश में चौथा स्थान मिला है। भारतीय रेलवे द्वारा जारी दिसंबर 2021 के लिए भारतीय रेलवे के सभी मंडलों के बीच Ranchi मंडल ने अठासी पॉइंट छः दो प्रतिशत स्कोर के आधार पर यह स्थान प्राप्त किया। यात्री सुविधा में बेहतर व्यवस्था, सुरक्षा और परिचालन की दृष्टि से Ranchi रेल मंडल में सुधार हुआ है। Jharkhand में पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाहियों की होगी नियुक्ति। Jharkhand के उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग में पाँच सौ तिरासी उत्पाद सिपाहियों की नियुक्ति होगी। विभाग से अधियाचना मिलने के बाद Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने उत्पाद सिपाही प्रतियोगिता परीक्षा 2022 की प्रक्रिया शुरू करते हुए इसका विज्ञापन जारी कर दिया। आयोग द्वारा जारी सूचना के अनुसार इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 25 फरवरी से 26 मार्च तक ऑनलाइन फॉर्म जमा हो जाएंगे। विसर्जन जुलूस में लाठी डंडे से पुलिस को पीटा, चार गिरफ्तार। Jharkhand में गिरिडीह के बाद Ranchi से भी सरस्वती पूजा की प्रतिमा विसर्जन के दौरान हंगामा बवाल की खबर है। कांके के वेटनरी कॉलेज के समीप रिंग रोड पर सरस्वती प्रतिमा विसर्जन में शामिल कुछ लोगों ने रविवार रात सड़क जाम कर जमकर बवाल किया। जाम हटाने पहुंची पुलिस पर हमला बोल दिया। पुलिसकर्मियों को खदेड़ कर लाठी डंडे से पीटा। इस दौरान पिस्टल छीनने का भी प्रयास किया गया। इसके बाद वर्दी फाड़कर पैसे भी लूट लिए। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल के बेल आइकन दबाइए। साथ ही वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.